यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले मॉडल वर्ब्स के बारे में। तो मॉडल वर्ब्स क्या होती है उसके बारे में ये एक पूरा डिटेल वीडियो है, इस वीडियो में पूरे बने रहिए। आपको मैं हर एक छोटी से छोटी चीज़ है वो क्लियर करने वाला हूँ। तो दोस्तों मॉडल वर्ब है वो इसकी शुरुआत है वो कहाँ से हुई, इसका जो ओरिजिन है वो कहाँ से हुआ देखते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे एक वर्ब है, उस वर्ब को अपन ने दो पार्ट में डिवाइड किया, मेन वर्ब और हेल्पिंग वर्ब। ये ध्यान देना, वर्ब है उसको दो पार्ट में डिवाइड करें, मेन वर्ब और हेल्पिंग वर्ब में। मेन वर्ब के पांच पैटर्न होते हैं, first form, second form, third form, fourth form और फिफ्थ फॉर्म। उसके बाद में जो हेल्पिंग वर्ब होती है उसको अपन दो पार्ट में डिवाइड करें, प्राइमरी हेल्पिंग वर्ब और modal helping verb. Primary helping verb जो बी की फॉर्म होती है और हैज या have, have की फॉर्म होती है, और जो डू की फॉर्म होती है, जैसे do, does, did, is, are, am, was, were, has, have, had, वो एटसेट्रा, वो क्या हो जाएगी, प्राइमरी हेल्पिंग वर्ब हो जाएगी। उसके बाद में जो Modal Helping Verb है उसको अपन दो पार्ट में डिवाइड करें, एक तो होते हैं प्योर मॉडल और उसके बाद में होते हैं सेमी मॉडल। प्योर मॉडल वो मॉडल होते हैं जो सिर्फ मॉडल के रूप में काम में लिए जाते हैं। For example can, could, may, might, will, shall, would, should, must और टू। और सेमी मॉडल वो होते हैं जो एज ए हेल्पिंग वर्ब भी यूज हो सकते हैं और एज ए मेन वर्ब भी हो सकते हैं, जिसमें आपके dare, need, need not, use to. Dare का मतलब हिम्मत दिखाना भी होता है और यहाँ पे ये एज ए हेल्पिंग वर्ब भी यूज होता है, तो इसलिए यहाँ पे इसको हम सेमी मॉडल में काउंट करेंगे। तो आपके यहाँ पे समझ में आएगा वर्ब जिसको अपन दो पार्ट में डिवाइड करें, मेन वर्ब और हेल्पिंग वर्ब। फिर उसके बाद में मेन वर्ब को अपन पांच पैटर्न्स में डिवाइड करें, V two, V one, V two, V V third, V four, V fourth और वी फिफ्थ। अब हेल्पिंग वर्ब को अपन दो पार्ट में डिवाइड करे थे, प्राइमरी हेल्पिंग वर्ब और modal helping verb. Primary helping verb be के फॉर्म, have के फॉर्म और डू के फॉर्म, जिसमें do, does, did, is, are, am, was, were, has, have, had etcetera. और जो मॉडल वर्ब्स है उसको अपन दो पार्ट में डिवाइड करे थे, प्योर मॉडल और सेमी मॉडल। प्योर मॉडल कौन से होते हैं? Can, could, may, might, will, shall, would, should, must, ought to etcetera. और जो सेमी मॉडल होते हैं वो होते हैं dare, need not, use to etcetera. अब उसके बाद देखते हैं कि जो बेसिक प्रिंसिपल है मॉडल के वो क्या क्या है। जैसे अपन मान लो मॉडल पढ़ेंगे तो उनके कुछ रूल्स हैं, उन रूल्स के बारे में अपन एक एक करके पहले बात करने वाले हैं। जो मॉडल के जो बेसिक प्रिंसिपल है उनमें जो सबसे पहला प्रिंसिपल है वो ये है, हमें मॉडल हमेशा मेन वर्ब के साथ यूज करना है, मेन वर्ब के साथ में मॉडल यूज होगा। उसके बाद में जो दूसरा प्रिंसिपल क्या है इसका, कि इसके सब्जेक्ट का कोई भी इफेक्ट नहीं होगा, चाहे सब्जेक्ट कैसा भी हो, उसका नंबर कुछ कुछ भी हो, जेंडर कुछ भी हो, या फिर वो पर्सन कोई सा भी हो, चाहे वो सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, मैस्कुलिन हो चाहे फेमिनिन हो, या फिर फर्स्ट पर्सन हो, सेकंड पर्सन हो या फिर थर्ड पर्सन हो, कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। ही के साथ में भी कैन आ रहा है, वी के साथ में भी कैन आ रहा है और दे के साथ में भी कैन आ रहा है, तो इनमें किसी भी प्रकार का कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है कि ही के साथ में कैन आएगा, वी के साथ में कोई अलग आएगा, दे के साथ में कुछ अलग आएगा, कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ने वाला।
उसके बाद में जो मॉडल है उसके साथ में अगर मान लो आपने नोट लगा दिया तो वो नेगेटिव सेंटेंस क्रिएट करेगा। अगर मॉडल के साथ में सब्जेक्ट लगा दिया, मीन्स अगर मान लो मॉडल लगा दिया, फिर मॉडल के बाद में सब्जेक्ट आया, फिर मेन वर्ब आई और फिर कोई एक सेंटेंस आया और उसके बाद में क्वेश्चन मार्क आया, तो वो इंट्रोगेटिव सेंटेंस कहलाएगा। कौन सा सेंटेंस कहलाएगा? इंट्रोगेटिव। ठीक है, जैसे एग्जाम्पल हो गया, you can not do this, you not can do this. बेटा यहाँ पे ये देखो सेंटेंस देखो, ये जो सेंटेंस है वो है रॉन्ग सेंटेंस, गलत सेंटेंस है, क्योंकि यहाँ पे जो स्ट्रक्चर है वो कैन के बाद में नोट आना चाहिए, जबकि यहाँ पे नोट आ रखा है कैन से पहले, तो स्ट्रक्चर रॉन्ग हो गया, तो इसका मतलब ये सेंटेंस रॉन्ग है। आई कैन हेल्प यू, ये सेंटेंस रॉन्ग है। क्यों रॉन्ग है? क्योंकि स्ट्रक्चर रॉन्ग है, क्वेश्चन मार्क है, ऐसे होना चाहिए था ये कैन आई हेल्प यू, तब ये सही होता। तो यहाँ पे समझ में आया होगा कि जो अगर मान लो मॉडल है तो मॉडल के साथ में नोट लगा दिया, तो मॉडल के साथ में नोट लगा दिया नेगेटिव सेंस क्रिएट करेगा, नेगेटिव सेंटेंस है। अगर मॉडल के साथ में सब्जेक्ट लगा दिया, यानी modal subject plus main verb plus other words plus question question mark, तो वो इंट्रोगेटिव सेंटेंस कंसिडर किया जाएगा। तीसरा जो प्रिंसिपल है इनका वो ये है, अगर मान लो मॉडल है तो मॉडल हमेशा के हमेशा जो प्राइमरी वर्ब है उनके साथ में यूज किए जा सकते हैं, लेकिन इनका स्ट्रक्चर ध्यान रखना पड़ेगा कि मॉडल के मॉडल वर्ब के बाद में प्राइमरी वर्ब आएगी। जैसे मान लो you should have told me earlier, ये राइट है। ये वाला समझ में आएगा कि अगर मान लो मॉडल और प्राइमरी वर्ब दोनों है तो पहले मॉडल वर्ब आएगी और उसके बाद प्राइमरी वर्ब आएगी। जैसे यहाँ पे दिया हुआ शुड हैव, शुड के बाद हैव आया, अगर हैव से शुड से पहले हैव लगा दोगे देन वो रॉन्ग हो जाएगा, ये गलत कंसिडर किया जाएगा। तो मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब पहले आएगी, उसके बाद में प्राइमरी हेल्पिंग वर्ब्स आएगी। अब अपन देखते हैं मॉडल्स के बारे में। मॉडल्स पहले ही अपन ने पता कर लिया कि जो मॉडल है उनको दो पार्ट में डिवाइड करें, एक तो है प्योर और एक है सेमी। तो प्योर मॉडल को अपन देखते हैं सबसे पहले use of can. Use of can है, ये यूज ऑफ कैन बात करता है प्रेजेंट की। किसकी बात करता है? प्रेजेंट की। अब यहाँ पे देखिए, अगर मान लो कोई सेंटेंस ऐसा जिसमें एबिलिटी दी हुई है, कैपेसिटी दी हुई है, पावर दिया हुआ है, पॉसिबिलिटी दी हुई है, परमिशन जो इनफॉर्मल है, ऑफर दिया हुआ है जो हेल्प के सेंस में दिया हुआ है, और उसके बाद में कोई ऐसी चीज जिसमें आप किसी को नॉट अलाउड कर रहे हो, ठीक है, तो वहां पे अपन यूज करते हैं कैन का। जैसे फॉर एग्जांपल एबिलिटी के लिए I can speak four languages, यहाँ पे जो सेंटेंस दिया बेटा, जो सेंटेंस है वो किसकी बात करता है? एबिलिटी की बात करता है। तो यहाँ पे अपन ने क्या यूज किया? कैन यूज किया। अगला जो सेंटेंस है I can play the flute, तो यहाँ पे जो फ्लूट है एक बांसुरी है, उसको बजाने के लिए हमें चाहिए एबिलिटी, तो फिर यहाँ पे क्या यूज किया मैंने? कैन यूज किया। तो एबिलिटी को शो करने के लिए हम किसका यूज करेंगे? कैन का।
फिर उसके बाद में है कैपेसिटी। कैपेसिटी के लिए हम यूज करते हैं कैन को, एबिलिटी, कैपेसिटी और पावर के लिए। और पॉसिबिलिटी, परमिशन, ऑफर जो हेल्प के सेंस में, ये मैंने अभी तो बात की थी और अब हम डिटेल में बढ़ रहे हैं। कैपेसिटी में यहाँ पे दिया हुआ I can sit three hours continuously. तो यहाँ पे ये देखो सिट थ्री आवर्स कंटिन्यूअसली, तो यहाँ पे तीन घंटे एक जगह बैठने की बात हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे कैपेसिटी चाहिए, तो यहाँ पे कैन यूज हुआ है। फिर उसके बाद में he can swim across the lake without stopping, तो यहाँ पे बिना रुके वो उस आ, लेक को तैर तैर सकता है, स्विम कर सकता है, तो वहाँ पे भी कैपेसिटी चाहिए, तो यहाँ फिर यहाँ पे कैन का यूज हुआ। अगला जो पावर वाला सेंटेंस है, देखो I can lift this heavy box, इस हैवी बॉक्स को मैं उठा सकता हूँ, उठाने के लिए चाहिए पावर, पावर चाहिए, फिर हमने यूज किया can. A strong leader can influence the decisions of many people. यहाँ पे जो सेंटेंस है, इस सेंटेंस में ये बताया गया कि एक स्ट्रॉन्ग लीडर होता है, वो अनेक सारे जो पीपल होते हैं, जो लोग होते हैं, उनके डिसीजन के डिसीजन को प्रभावित कर सकता है। तो यहाँ पे प्रभावित करने के लिए चाहिए पावर, तो फिर यहाँ पे कैन यूज किया हमने। उसके बाद में पॉसिबिलिटी है, जो प्रेजेंट की पॉसिबिलिटी है, जैसे यहाँ पे स्मोकिंग कैन कोज कैंसर, तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी है, स्मोकिंग करोगे तो कैंसर की पॉसिबिलिटी होगी, देन यहाँ पे अपन ने यूज किया कैन. परमिशन जैसे इनफॉर्मल वाली सेंस में हो, can I use your pen, can I use your book वगैरह जो भी है, ये इनफॉर्मल सेंस में देगा। अब ऑफर करने के लिए वो भी हेल्प के सेंस में, तो कैन आई हेल्प यू वगैरह जो भी है, यहाँ पे सेंटेंस जो हेल्प को ऑफर करते हैं उसके लिए यहाँ पे हम कैन यूज करेंगे। और दूसरा जो लास्ट वाला है वो है कि कैन नॉट का प्रयोग करेंगे नेगेटिव सेंस में, जब आपको किसी को परमिशन नहीं देनी हो, अलाउड नहीं करना हो। तो you can not park your bike here, तो यहाँ पे जो कैन नॉट वर्ड आया है वो यहाँ पे क्या बता रहा है कि आप अपनी गाड़ी को यहाँ पे पार्क नहीं कर सकते। तो यहाँ पे एक ये है नॉट अलाउड पर सेंस, तो नॉट अलाउड सेंस में हम किसका यूज करेंगे, कैन नॉट का यूज करेंगे। अब अगला है यूज ऑफ कुड। तो कुड का यूज हम कहाँ करेंगे इसको हम देखने वाले हैं। कुड का यूज, पहले बात तो ये समझ लेना आप, ये कैन का पास्ट है, यानी जहां पे कैन यूज कर सकते हैं प्रेजेंट में, वहां पे कुड यूज कर सकते हैं। इसका पास्ट की जो एबिलिटी है, पास्ट की जो कैपेसिटी है, पास्ट की जो पावर है, पास्ट की जो पॉसिबिलिटी है, परमिशन वो पोलाइट होनी चाहिए, सजेशन किसी को देना हो, ठीक है, और कंडीशनल क्लोज में जो कंडीशनल, जो कैन का जो कंडीशनल होगा उसमें यूज करेंगे। अब सबसे पहले देखते हैं एबिलिटी के कुछ सेंटेंसेज। एबिलिटी के जो सेंटेंसेज है उसमें देखो पहला सेंटेंस क्या है, I could speak four languages when I was in New York. अब यहाँ पे देखो, यहां तक तो ये बात कर रहा है एक एबिलिटी की, लेकिन यहाँ पे जो आगे सेंटेंस ऐड हो रहा है ये बात कर रहा है पास्ट की।
तो ये हो गई पास्ट की एबिलिटी कि जब मैं न्यूयॉर्क में था तो चार लैंग्वेज बोल सकता था, तो यहाँ पे कुड यूज किया क्योंकि यहाँ पे वाज आया तो वो इंडिकेट करा पास्ट को, और ये हो, ये है एबिलिटी, तो पास्ट की एबिलिटी, पास्ट की एबिलिटी के लिए हम यूज करेंगे कुड. अगला जो सेंटेंस है, I could play the flute in my childhood. अब यहाँ पे यहाँ तक तो सेंटेंस था सिर्फ एबिलिटी का, लेकिन ये जो यहाँ पे वर्ड ऐड किया गया है, ये वर्ड, ये फ्रेज जो है वो बता रही है कि चाइल्डहुड में ये काम किया करता था, तो फिर ये बात होगी पास्ट की, तो फिर ये पास्ट एबिलिटी, पास्ट एबिलिटी के लिए हमने यूज किया कुड. अगला sentence, I could swim faster before my injury. अब यहाँ पे कैपेसिटी की बात है पास्ट की, बिफोर माई इंजरी, मेरी जो इंजरी है उससे पहले मैं तेज तैर सकता था, तो उसके लिए मैंने यहाँ पे could use किया। क्यों? क्योंकि इंजरी से पहले की बात है, प्रेजेंट की बात नहीं है। I could paint four hours without getting tired when I was in college. अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे when I was in college, जब मैं कॉलेज में था, तो यहाँ पे ये सेंस कौन सा क्रिएट करा, पास्ट का। ये वाला सेंस कौन सा क्रिएट करा, कैपेसिटी का। तो फिर यहाँ पे हमने किसका यूज किया, कुड का। अगला जो सेंटेंस है वो पावर का है, तो इसमें देखो, he could lift heavy weights when he was in better shape. Same का सेम यही सिनेरियो यहाँ पे क्रिएट हो रहा है। व्हेन के बाद में आ रखा है जो भी सेंटेंस वो पास्ट को इंडिकेट कर रहा है, ये बात कर रहा है पावर की, तो पास्ट के पावर की बात है, तो यहाँ पे फिर हमने यूज किया कुड. अगला सेंटेंस पास्ट के पॉसिबिलिटी की बात करता है, a lot of crime could be prevented, यानी यहाँ पे ये काम हो गया, कोई काम हो गया, ठीक है, वो मतलब कैसे भी मान लो पॉजिटिव सेंस में हुआ है, ठीक है, जैसे मान लो क्राइम हुआ है तो वो मतलब क्राइम हो गया। अब अपन यहाँ पे बोल सकते हैं कि क्राइम को रोका जा सकता था, ठीक है ना, रोक रोका जाने की संभावना थी, ठीक है। जैसे मान लो कोई लेट आया तो मतलब अपन बोल सकते तो जल्दी आ सकता था, ठीक है ना, तो वो संभावना थी, तो वहां पे अपन क्या यूज करेंगे, कुड यूज करेंगे। परमिशन, पोलाइट परमिशन हो, किसी को अगर मान लो पोलाइटली कुछ मांगना हो, ठीक है, यहाँ पे ऐसा मान सकते हो, प्लीज और काइंडली भी यूज मिल सकता है आपको, या फिर आप जो कोई बड़ी चीज़ है उसको मांगोगे तो पोलाइटली मांगोगे, पैसे मांगोगे ज़्यादा तो पोलाइटली मांगोगे, तो वहाँ पे अपन यूज करेंगे could. Could you lend me your car. अगला सेंटेंस सजेशन किसी को देना, तो I could help you with English, suggestion वही चीज़ हेल्प के सेंस में, ठीक है, कि मैं तेरी इंग्लिश में सहायता कर सकता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे कुड का यूज किया मैंने। अगला है conditional of can, I could visit many places if I had more money. इसके बारे में थोड़ा सा मैं लास्ट में बात करने वाला हूँ, ठीक है, कंडीशनल ऑफ कैन यहाँ पे कैसे यूज करेंगे, या फिर इसके लिए मैं एक अलग से सेपरेट वीडियो बना दूंगा, ठीक है, कंडीशनल क्लोज के बारे में, जो यहाँ पे कैन कुड वगैरह जो भी है आपके मे माइट उन सब की बात करेगा। अगला दोस्तों वो है यूज ऑफ मे, मे का यूज।
मे का मतलब भी सकना होता है, ठीक है, ये भी कैन के जैसे ही है, ठीक है, अर्थ में तो, लेकिन इनके जो यूजेज है वो अलग है थोड़े, उनकी अपन बात करते हैं। तो सबसे पहले है पॉसिबिलिटी। अगर मान लो कोई पॉसिबिलिटी और वो हायर है तो वहां पे अपन यूज करेंगे मे। जैसे she may be at home, जैसे मान लो आपने किसी के बारे में बोला कि वो कहाँ है, तो वह घर हो सकता है, ऐसे आपने बोला, तो वहां पे उसकी पॉसिबिलिटी है कि घर पे होने की, देन वहां पे आप क्या यूज करोगे, मे यूज करोगे, she may at home, she may be at home. दूसरा सेंटेंस जो बार बार एग्जाम में आया हुआ है टेंथ बोर्ड एग्जाम में, there are clouds in the sky it may rain today. आसमान में बहुत सारे बादल हैं तो आज बारिश हो सकती है, तो बादल है तो बारिश हो सकती है, पॉसिबिलिटी है, तो फिर यहाँ पे हमने क्या यूज किया, मे यूज किया। ये बार बार सेंटेंस आया हुआ है, इसको स्टार कर लेना, इंपॉर्टेंट है। परमिशन चाहिए, ठीक है, फॉर्मल, जैसे मान लो may I come in sir, may I borrow your laptop, ठीक है। अगर मान लो परमिशन को फॉर्मल परमिशन के लिए आप पूछ रहे हो तो वहाँ पे आप यूज करोगे may, may I come in sir, ठीक है, may I go to washroom वगैरह जो भी आप यूज करते हो वह सेंटेंसेस। अगला है परमिशन, बट इसमें आप दे रहे हो परमिशन और वो पॉसिबिलिटी वाली है। जैसे मान लो किसी को बोलते हो कि तुम जा सकते हो, तुम वहाँ रह सकते हो, ठीक है ना, you can stay there, yes you can, sorry yes you may stay there, या फिर यस you may कम वगैरह जो भी सेंटेंस है उनमें परमिशन किसी को दे रहे हो पॉसिबिलिटी के लिए दे, और पॉसिबिलिटी है उसको करने की, देन वहाँ पे आप मे यूज करोगे। विशेष अगर किसी को विश करना है तो मे यूज करोगे, may you live long, may you good, may you get good marks, यानी जितने भी जो ऑप्टेटिव सेंटेंस है, ऑप्टेटिव सेंटेंस है, उन ऑप्टेटिव सेंटेंसेस में अपन यूज करेंगे अब मे का। और अगर मान लो ऑप्टेटिव सेंटेंस पास्ट में है देन वहां पे यूज करेंगे अपन मे का पास्ट माइट, ये भी ध्यान रखना आप, ठीक है। उसके बाद में कंडीशनल क्लोज को मैं बाद में समझाने वाला हूँ, एक अलग से सेपरेट वीडियो बना दूंगा इसके लिए, ठीक है। अगला है use of might. Use of might, might का यूज देखिए आप एक बार के लिए। माइट का यूज वैसे तो आ, आप कहीं भी पढ़ोगे कि ये मे का पास्ट है, ठीक है, लेकिन इनके यूजेस थोड़ी अलग है, एक बार देख लो। पॉसिबिलिटी है, कोई पॉसिबिलिटी और वो रिमोट है, दूर दूर तक कोई संभावना नहीं है उसकी, देन वहां पे अपन यूज करेंगे माइट। अगर पॉसिबिलिटी है, हायर पॉसिबिलिटी है तो मे का यूज करना है, और अगर कोई पॉसिबिलिटी है वो दूर दूर तक नहीं है, देन वहां पे क्या यूज करना है आपको, माइट यूज करना है, ठीक है, रिमोट के लिए ध्यान रखना, रिमोट पॉसिबिलिटी के लिए, ठीक है। जैसे मान लो there are no clouds in the sky it may rain today, sorry यहाँ पे माइट आना चाहिए था, ठीक है। तो there are no clouds in the sky, आसमान में बादल नहीं है तो बारिश हो सकती है, बादल ही नहीं है तो बारिश कहाँ से होगी, तो पॉसिबिलिटी है वो दूर दूर तक नहीं है, देन वहां पे अपन ने क्या यूज किया, might. Permission more formal, permission के लिए, परमिशन के लिए can, could, may, might use कर सकते हो आप, ठीक है। माइट का जैसे फॉर्मल के लिए यूज किया जाता है, फॉर्मल में भी मोर फॉर्मल है। Might I ask you a question, मान लो आप टीचर को पूछते हो कि सर मैं आपको क्वेश्चन कर सकता हूँ क्या, देन वहाँ पे आप फॉर्मल और ज़्यादा फॉर्मल बनना पड़ेगा आपको, तो वहाँ पे आप माइट यूज करोगे। सजेशन के लिए you might try my cheese cake, अगर मान लो किसी को सजेशन दे रहे हो, ऑफर कर रहे हो, मान लो एक प्रकार से ऑफर की बात हो रही है, ठीक है, हेल्प की सेंस में। तो you might try my cheese cake, ठीक है, तो यहाँ पे माइट अपन ने यूज किया। रिक्वेस्ट, वो भी थोड़ी सी फॉर्मल रिक्वेस्ट शायद आ गई है, अच्छा परमिशन आई है, आ, ये सेम ही है, ठीक है। कंडीशनल, इसके बारे में अपन बाद में बात करेंगे। अगला है यूज ऑफ will. Will का यूज कहाँ करेंगे? Will helping verb में भी आता है। अब यहाँ पे देखिए, विल का यूज करेंगे अपन आई और वी के साथ में, ठीक है। जैसे मान लो कोई ऐसे एक्शंस जो फ्यूचर के एक्शंस है, ठीक है, तो वहां पे अपन क्या यूज करेंगे? विल का यूज करेंगे, ठीक है। अच्छा एक और चीज, अगर मान लो आपने से बोला I shall go, I will go, ये ध्यान से देखना। अगर मान लो आपने बोला आई सेल गो, तो इसका मतलब आ, मैं जाऊंगा बट नॉट श्योर. अगर आपने बोला आई विल गो, इसका मतलब आप जाओगे और इसमें श्योरिटी है, तो श्योरिटी के लिए अपन क्या यूज करते हैं? विल यूज करते हैं आई और वी के साथ में, ठीक है। और सी, ही, इट और यू के साथ में, दे के साथ में अपन यूज करते हैं सेल, श्योरिटी को एक्सप्रेस करने के लिए, ठीक है, इंटेंशन को एक्सप्रेस करने के लिए। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे है I will attend the meeting tomorrow, तो यहाँ पे विल यूज किया। सी के साथ में विल यूज कर सकते हो, she will complete her assignment on time. अब है प्रेडिक्शन। प्रेडिक्शन को शो करने के लिए हम यूज करते हैं विल का। आई थिंक, मुझे लगता है, मैं सोचता हूँ, it will rain later today, कि आज बारिश हो आज बारिश होगी। तो मान लो आप ऐसे आप प्रेडिक्शन कर रहे हो, तो प्रेडिक्शन करने के लिए आप क्या यूज करोगे? विल का यूज करोगे। I think, ठीक है ना, आई सपोज वगैरह ऐसे कुछ वर्ड यूज किए हुए रहते हैं स्टार्टिंग में। I I think, I suppose हो गया। अगला है एक्सप्रेसिंग इंटेंशन और प्लान्स। अगर मान लो आपने अपने जो इंटेंशन है या जो प्लान है किसी को एक्सप्रेस किए फ्यूचर के सेंस में, देन वहां पे आप क्या करोगे? विल का यूज करोगे। तो I will start my new job next week, तो इंटेंशन को शो करने के लिए आई के साथ में देखो विल यूज हुआ, और वी के साथ में क्या यूज हुआ? विल यूज हुआ। We will travel to Europe next summer, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको पहले ही बताया आई और वी के साथ में आपको यहाँ पे विल यूज करना है, ठीक है। आ, उसके बाद में है मेकिंग प्रोमिसेस और ऑफर्स। अगर मान लो किसी से आप प्रॉमिस कर रहे हो, देन वहां पे आप क्या यूज करोगे? विल यूज करोगे। I will help you with your project, कि मैं तुम्हारे प्रोजेक्ट में तुम्हारी सहायता करूंगा। देन यहाँ पे आप प्रॉमिस कर रहे हो किसी को, तो प्रॉमिस वाले सेंस में आप क्या यूज करोगे? विल। और कंडीशनल क्लोज के बारे में बाद में बात करेंगे। अच्छा, इसमें एक और चीज रह गई, थ्रेट हो मान लो कहीं पे, अगर मान लो कोई ऐसा सेंटेंस जो थ्रेट की सेंस दे रहा है, जैसे मान लो I will see you outside the school, outside the school. देखो यहाँ पे जो सेंटेंस है, मैं आपको मतलब स्कूल के बाहर देख लूंगा, देख लूंगा मतलब यहाँ पे क्या है, वो थ्रेट वाली बात हो रही है। यहाँ पे मिलने की, नॉर्मल देखने की बात नहीं, मिलने की बात नहीं हो रही है। यहाँ पे मतलब एक वो थ्रेट वाली सेंस में कि मैं तेरे को स्कूल के बाहर देख लूंगा, जैसे अपन नहीं बोलते, तो वहाँ पे अगर थ्रेट वाली सेंस है तो वहाँ पे भी अपन यहाँ यूज करेंगे, विल का यूज करेंगे, ठीक है। अगला है सेल। सेल का यूज कहाँ करेंगे? अगर मान लो किसी को इंस्ट्रक्शन देने हो, निर्देश देने हो, ठीक है, निर्देश देने की सेंस में वहाँ पे अपन सेल का यूज करेंगे। जैसे student shall not enter here, student यहाँ पे प्रवेश नहीं कर सकते, तो यहाँ पे मतलब प्रवेश नहीं करेंगे। तो इस सेंस में यहाँ पे आप किसी को इंस्ट्रक्ट कर रहे हो कि यहाँ पे आपको परमिशन नहीं है, तो फिर यहाँ पे आ, सेल का यूज करेंगे। अगर मान लो कोई इंटेंशन या प्लानिंग है तो वहाँ पे भी आप सेल का यूज कर सकते हो, जैसे I shall buy the blankets. Desire को शो करना, we we shall accept your present, present मतलब गिफ्ट, तो यहाँ पे डिजायर को शो करने के लिए भी अपन ने सेल का यूज किया। सजेशन, सजेशन को शो करने के लिए या प्रपोजल को शो करने के लिए आ, हम यूज कर सकते हैं सेल का। Shall we have some rest now. Order, I say you shall post this letter, किसी को ऑर्डर देना हो, ठीक है, तो वहां पे भी आप यूज कर सकते हो सेल का। तो I say I you shall post this letter, देखो यहाँ पे यू के साथ में सेल यूज हुआ है, ठीक है। अब ये यहाँ पे देखिए वुड का यूज, वुड का यूज कहाँ पे करेंगे? वुड का यूज वहां पे करेंगे जहाँ पे पोलाइट रिक्वेस्ट दी हुई हो। Would you please pass me the salt, would you mind closing the window, यानी ये जो सेंटेंस है देखो इन सेंटेंस में थोड़ी सी पोलाइट रिक्वेस्ट है, तो पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए अपन किसका यूज करेंगे? वुड का यूज करेंगे। प्रेफरेंसेज है, जैसे मान लो रादर दिया हुआ है या प्रीफर दिया हुआ है, ठीक है, तो वहां पे जहाँ पे रादर दिया हुआ है या प्रीफर दिया हुआ है तो वहां पे आप सीधा का सीधा हाँ वुड का यूज कर दो, ठीक है। जैसे I would rather stay home tonight, ठीक है, यहाँ पे प्रेफरेंसेज है कि मैं यहाँ पे आज रात घर पे रहना पसंद करूंगा। अगर मान लो ऑफर है, इनविटेशन है, वुड you like to, देखो ये वाला थोड़ा सा ध्यान रखना, लाइक टू, अगर लाइक टू वाली सेंस आ रही है, ठीक है, तो would you like to join us for dinner, तो यहाँ पे जो सेंटेंस है ऑफर दे रहे हो किसी को कि क्या आप आज हमें डिनर के लिए ज्वाइन करोगे, देन वहाँ पे आप वुड का यूज करोगे। Would you care for some dessert, dessert मतलब स्वीट्स की बात हो रही है, तो यहाँ पे भी ऑफर है, ऑफर के लिए आप यूज करोगे आप वुड का। कोई पास्ट हैबिट है उसको शो करने के लिए अभी अपन वुड का यूज करते हैं, ये इंपॉर्टेंट यूज है पास्ट हैबिट को शो करने के लिए। When we were kids we would play outside for hours, तो ये पास्ट की हैबिट है कि जब हम बच्चे थे तब हम बाहर घंटों खेला करते थे, ठीक है। My grand my grandfather would tell us stories every evening, तो यहाँ पे देखो दादाजी की जो पास्ट हैबिट है उसके बारे में बताया गया है कि जो हमारे दादाजी जब हमारे दादाजी हमें मतलब प्रत्येक शाम को कहानियां बताया करते थे, तो ये सारी चीज़ें पास्ट की हैबिट को शो करे, तो पास्ट की हैबिट को शो करने के लिए अपन वुड का यूज करते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में अगला है यूज ऑफ शुड।
Use of should, should का यूज वहां पे करेंगे जहां पे एडवाइस दी हुई हो, प्रोबेबिलिटी दी हुई हो, जिसमें एक्सपेक्टेशन है, ठीक है ना, ड्यूटीज हो, सजेशंस हो, ठीक है। जैसे मान लो एडवाइस के लिए you should take a break and get some rest, आप किसी को एडवाइस करोगे आपको थोड़ा ब्रेक लेना चाहिए और थोड़ी रेस्ट करनी चाहिए, तो एडवाइस हो गई है, तो यहाँ पे आपने शुड का यूज किया। जैसे मान लो अगला सेंटेंस, जैसे डॉक्टर आपको बोलेगा you should take your medicine regularly, doctor बोलेगा कि आपको आपकी जो मेडिसिन है वो रेगुलरली लेना, तो आपको वो एडवाइस ही करेगा, तो यहाँ पे आप शुड यूज करोगे, ठीक है। Probability, the train should arrive in ten minutes, तो ये संभावना, तो संभावना या उम्मीद, जैसे मान लो कि उम्मीद है, ठीक है, ट्रेन के आने की उम्मीद है दस मिनट में, देन वहां पे आपने यूज किया शुड. ड्यूटीज कर्तव्य बताने के लिए, तो you should always be polite to to others, ये ड्यूटीज है कि हमें दूसरों के लिए हमेशा पोलाइट रहना चाहिए, तो ड्यूटीज है, ये हमारा कर्तव्य, कर्तव्य के लिए शुड यूज किया। अगला जो सेंटेंस है वो है कि we should help each other, ये भी हमारी ड्यूटी है, एक दूसरे की सहायता करनी चाहिए, तो ड्यूटीज को शो करने के लिए यहाँ पे शुड यूज. अच्छा एक और चीज, जहाँ पे शुड है वहाँ पे आप ऑट टू भी यूज कर सकते हो ड्यूटीज में, ठीक है, ये ध्यान रखना। सजेशन जहाँ पे दिया हुआ है, जैसे we should plan a trip for next weekend, ये सजेशन है कि नेक्स्ट वीकेंड हमें प्लान को ट्रिप को प्लान करना चाहिए, तो देन वहाँ पे अपन ने शुड यूज किया। You should try the new restaurant in town, ये भी एक सजेशन है, सजेशन के लिए शुड यूज किया। <clears throat> फिर उसके बाद में यूज ऑफ मस्ट। अच्छा मस्ट बात करता किसी भी कंपल्शन की, ठीक है, नेसेसिटी हो, जैसे मान लो स्ट्रॉन्ग ऑब्लिगेशन हो, किसी भी चीज की जरूरत हो, आवश्यकता हो, या फिर कोई बाध्यता हो, वो भी स्ट्रॉन्ग हो। जैसे मान लो you must wear a seat belt while driving, कि आपको ड्राइविंग करते समय सीट बेल्ट पहनना चाहिए, तो यहाँ पे सीट बेल्ट पहनना नेसेसिटी है या स्ट्रॉन्ग ऑब्लिगेशन मान सकते हो, देन वहां पे आपने यूज किया मस्ट। अच्छा एक और चीज इसमें ऐसा होता है कि आपने ऐसा नहीं किया तो ऐसा हो सकता है, इसमें यहाँ पे एक एक प्रकार से फाइन या पनिश का सेंस रहता है, ठीक है, मस्ट वाले यूज में, मस्ट वाले यूज में। तो वहां पे आप देख लेना कि जहाँ पे ऐसा मीनिंग हो आगे वाले सेंटेंस में कि अगर ऐसा मान लो सेंटेंस आप पढ़ना, सेंटेंस के बाद में ऐसा लगेगा कि अगर ऐसा नहीं किया तो ऐसा हो सकता है, उसमें फाइन या पनिश का कुछ कॉन्सेप्ट हो, देन वहां पे मस्ट यूज करना। We must finish this project by tomorrow, ठीक है, तो ये जो प्रोजेक्ट है उसको कल तक हमें पूरा करना है, अगर नहीं किया तो कुछ फाइन या पनिशमेंट होगा, देन वहां पे स्ट्रॉन्ग ऑब्लिगेशन शो हो रहा है तो वहां पे मस्ट का यूज करेंगे। प्रोहिबिशन है, ठीक है, you must not enter this area without permission, ये प्रोहिबिशन है, निषेध है, किसी भी काम कोई भी चीज़ है उसको करने के लिए निषेध है, देन वहाँ पे आप मस्ट का यूज करोगे। जैसे कि इस एरिया में आप परमिशन के बिना प्रवेश नहीं कर सकते, तो परमिशन होगी तो ही प्रवेश कर पाओगे, देन परमिशन नहीं है तो फिर आप एंटर नहीं कर पाओगे, तो प्रोहिबिशन है, देन मस्ट का यूज किया। Student must not use their phones during classes, ये भी प्रोहिबिशन है कि जो क्लासेज है उनके ड्यूरिंग स्टूडेंट को फ़ोन यूज नहीं करना, तो ये प्रोहिबिशन है, देन मस्ट का यूज करना। सर्टेनिटी, सर्टेनिटी के लिए he must be tired after such a long day. अब जैसे मान लो ये एक निश्चितता है कि मान लो वो पूरे दिन काम करेगा तो शाम को तो वो थकेगा ही, तो ये एक निश्चितता है, कोई भी चीज़ होने की निश्चितता, देन वहाँ पे अपन यूज करेंगे मस्ट, ठीक है। अच्छा, अगर मान लो प्रोबेबिलिटी है देन मस्ट शुड यूज करेंगे, और अगर मान लो सर्टेनिटी है देन मस्ट यूज करेंगे। It must be difficult to live so far from your family. अच्छा, यहाँ पे ये एक सर्टेनिटी है कि अगर आप अपने फैमिली से दूर रहोगे देन आपको आपका रहना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा, तो एक सर्टेनिटी है, देन यहाँ पे मस्ट का यूज करेंगे। रिकमेंडेशन है, किसी को रिकमेंड करना हो कुछ, ठीक है, जैसे मान लो you must try this, this is it's delicious, आपने ट्राई किया उसके बाद में आप किसी को रिकमेंड कर रहे हो, ठीक है। Visitor must see the Eiffel Tower when in Paris, तो यहाँ पे देखो व्हेन इन पेरिस, जैसे मान लो विजिटर है, मान लो आप किसी आप कहीं पेरिस में गए हुए हो या फिर ताजमहल देखने के लिए गए हो, आपने देखा, देन आप किसी को रिकमेंड करोगे अगर आप आगरा में जाते हो तो आपको ताजमहल देखना चाहिए, ठीक है, तो फिर रिकमेंड के लिए आप मस्ट यूज करो, मस्ट यूज करोगे। रूल्स एंड रेगुलेशंस उसके लिए मस्ट यूज करोगे, जैसे employee must follow the company's code of conduct, ठीक है, कोड ऑफ कंडक्ट मतलब आचार संहिता, जो एम्प्लॉयज है उनको कंपनी की जो आचार संहिता उसको फॉलो करना है। देन यहाँ पे मतलब रूल्स की बात हो रही, रूल्स की बात हो रही तो मस्ट का यूज करेंगे। Must sorry passenger must show their ticket before boarding, यात्रा से पहले जो पैसेंजर है उनको टिकट उनके शो करने पड़ेंगे। देन ये मस्ट की बात करते हैं, यानी रूल्स एंड रेगुलेशंस की बात करते हैं। वैसे तो ये एक स्ट्रॉन्ग ऑब्लिगेशन की भी बात कर रहा है, ठीक है, तो वहाँ पे आप यूज करोगे मस्ट। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक समझ में आ रहा होगा। आगे देखते हैं use of ought to. Ought to का यूज कहाँ करेंगे? ओट टू का यूज वहां पे करेंगे जहां पे मॉरल ऑब्लिगेशन हो या फिर ड्यूटी हो, ठीक है, थोड़ी सी बात होती है नैतिकता की, ठीक है, जहां पे नैतिकता की बात हो, जैसे मान लो मॉरल ऑब्लिगेशन है, you ought to help your neighbours in times of need, तो यहाँ पे बात हो रही है ड्यूटी, मॉरल ड्यूटी की, कि अगर मान लो आपके जो पड़ोसी है उनको नीड है, देन आपको सहायता करनी चाहिए। अच्छा, जहाँ पे ओट टू का यूज कर सकते हो वहाँ पे शुड का भी यूज कर सकते हो, ठीक है। We ought to respect our elders, हमें जो हमारे एल्डर्स हैं उनकी रेस्पेक्ट करनी चाहिए। देन यहाँ पे भी ये बात हो रही है नैतिकता की, तो जहाँ पे ओट टू यूज कर सकते हो वहाँ पे शुड भी यूज कर सकते हो, ठीक है, ये ड्यूटीज की बात करते हैं। लेकिन जहाँ पे ओट टू लिखा हुआ है तो ओट टू किसकी बात करता है? थोड़ी सी मॉरलिटी की बात करता है। ड्यूटी में भी मॉरलिटी, रेस्पॉन्सिबिलिटी में भी मॉरलिटी की बात करता है। जैसे people ought to recycle to protect the environment, कि जो लोग हैं उनको रिसाइकल करना चाहिए, किसके लिए? एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने। तो ये मॉरलिटी की बात है, तो यहाँ पे ओट टू यूज हुआ। You ought to apologise for your mistake, यहाँ पे भी देखो आपकी जो मिस्टेक्स है आपको उसके लिए अपोलोजाइज, क्षमा मांगनी चाहिए। देन यहाँ पे मॉरलिटी की बात हो रही है, देन यहाँ पे अपन ने ओट टू का यूज किया।
उसके बाद अगला है नीड नॉट। अब नीड नॉट, यहाँ पे नीड नॉट है, उसके बाद में डेयर है, उसके बाद में मान लो यूज टू है, तो ये तीनों के तीनों होते हैं सेमी मॉडल। अब देखिए, अगर मान लो आपने नीड का यूज देखा होगा तो नीड मतलब होता है आवश्यकता, जो आपने मोस्टली देखा होगा, जो आपने मोस्टली देखा होगा कि जो मेन वर्ब होती है उसके रूप में यूज होता है, लेकिन यहाँ पे अपन बात करेंगे इसको as a helping verb use करने की। तो नीड नॉट का कहाँ यूज करेंगे, जहाँ पे मान लो अगर लैक ऑफ नेसेसिटी है, कोई भी काम करने की जरूरत आवश्यकता नहीं है, ठीक है, तो वहां पे अपन नीड नॉट का प्रयोग करेंगे। जैसे मान लो you need not worry about the exam, you have prepared well. जैसे मान लो आपने कोई काम किया, उसको आपने अच्छे से प्रिपेयर कर लिया, अब आपको उस काम को करने की आवश्यकता नहीं है। तो जैसे मान लो कि आपको एग्जाम के लिए वरी होने की जरूरत नहीं है, चिंतित होने की जरूरत नहीं, क्यों? क्योंकि उसका रीजन यहाँ पे मेंशन्ड है कि आपने उसको अच्छे से प्रिपेयर कर लिया, तो यहाँ पे लैक ऑफ नेसेसिटी है, तो लैक ऑफ नेसेसिटी है तो फिर यहाँ पे नीड नॉट का यूज करेंगे। अगला sentence, they need not attend the meeting if they have other commitments. तो कमिटमेंट्स मतलब वायदे। अगर मान लो आपके अलग कोई वायदे हैं तो आप किसी भी काम को करने के लिए तो दूसरे काम को करने के लिए जरूरी थोड़ी समझोगे, देन वहाँ पे कमिटमेंट आपको पहले वाले पूरे करने पड़ेंगे, तो वहाँ पे आपको उस दूसरे वाले जो काम है अदर वर्क है उनको करने की जरूरत नहीं है, तो वहाँ पे लैक ऑफ नेसेसिटी हुई, लैक ऑफ नेसेसिटी हुई तो नीड नॉट का यूज करेंगे। अगर मान लो कोई एक्शन है जो ऑप्शनल है, कोई भी एक्शन है जो ऑप्शनल है, जैसे देखो you need not bring any food, we will provide everything, ये ऑप्शनल की बात करता है। जैसे कि आ, स्कूल में जा रहे हो या फिर कहीं ऑफिस में जा रहे हो या फिर कहीं पे जा रहे हो, तो आपको वहाँ पे फूड है वो प्रोवाइड करवाया जा रहा है, तो आपको वहाँ पे बोलेंगे अगर आप वहाँ पे लेके गए तो वहाँ पे ऐसा तो है नहीं कंपल्शन है कि नहीं लेके ही जाना है, तो ऑप्शनल की बात होती है कि हम सारा फूड है वो प्रोवाइड करवाएंगे, आपको लाने की ज़रूरत नहीं है, तो देन ऑप्शनल एक्शन है, लेके भी जा सकते हो नहीं भी जा सकते हो, देन वहाँ पे नीड नॉट यूज करेंगे। अगला सेंटेंस है she need not dress formally for the event, casual attire is fine. अब यहाँ पे देखो, आ, जैसे मान लो कोई इवेंट पार्टी हो रही है, तो वहाँ पे दो टाइप के लोग आ रहे हैं, एक जो लोग आ रहे हैं जो फॉर्मल पहन के आ रहे हैं, एक जो कैजुअल पहन के आ रहे हैं। तो अगर मान लो वहाँ पे आ, कोई नेसेसिटी नहीं है कि आपको फॉर्मल पहन के आना है या कैजुअल पहन के आना है, तो आप वहाँ पे कैजुअल पहन के आ सकते हो। तो आप वहाँ पे एक मान लो कोई चीज़ सर्कुलर निकालोगे तो उसमें क्या लिखोगे, she need not dress formally for the event, casual attire is fine, कि आपको कैजुअल पहनने की जरूरत नहीं। अटायर मतलब पोशाक, वस्त्र।
आपको कैजुअल अटायर पहनने की जरूरत नहीं है, आप सॉरी आपको फॉर्मल पहनने की जरूरत नहीं है, आप कैजुअल भी पहन के आ सकते हो, ये वाला सेंस देगा यहाँ पे। और जहाँ पे ये वाला जो ऑप्शन वाला सेंस देता है वहाँ पे नीड नोट का यूज करना। रीअश्योरेंस, किसी को आश्वस्त करना हो तो जैसे मान लो you need not feel embarrassed about asking questions. जैसे मान लो आपको किसी ने क्वेश्चन किया, थोड़ा सा वो हेजिटेट हो रहा है, हिचकिचा रहा है काम पूछने में, देन वहां पे आप क्या उसको वापस क्या बोलोगे, यही बोलोगे कि भाई आपको हिचकिचाने की जरूरत नहीं है, फिर आपको ऐसे शर्मिंदा होने की जरूरत नहीं है क्वेश्चन पूछने के लिए। तो आप किसी को अश्योर कर रहे हो, सुनिश्चित कर रहे हो या फिर आश्वस्त कर रहे हो, देन वहां पे नीड नोट का यूज करोगे, ठीक है। Need not, he need not rush, there is a plenty of time before the show start. जैसे मान लो किसी को आश्वस्त कर रहे हो कि आप कोई मान लो शो देखने के लिए जा रहा है, शो देखने के लिए जा रहा है, तो वहां पे आप उसको आश्वस्त कर रहे हो कि आपको ऐसे भागने की जरूरत नहीं है, शो को स्टार्ट होने में टाइम है, ठीक है। तो वहां पे आप किसका यूज करोगे, नीड को, यानी आश्वस्त करने के लिए, आश्वस्त करने के लिए आपको नीड नोट का यूज करना है। अगला है यूज टू। यूज टू बात करता है पास्ट हैबिट की। I use to play soccer every Saturday when I was kid. अच्छा, यूज टू जहाँ पे यूज हो सकता है वहाँ पे वुड भी यूज हो सकता है, ठीक है, पास्ट हैबिट के लिए। यहाँ पे यूज टू है, इसको कट करके मैं वुड भी लिख लिख सकता हूँ, ठीक है, बोथ आर करेक्ट. तो पास्ट हैबिट की जब मैं बच्चा था तो हर सैटरडे को सॉकर खेलता था, तो ये पास्ट की हैबिट है, तो वहाँ पे आपने यूज किया यूज टू का। अगला है she use to go jogging in the morning before work. तो ये ये भी एक हैबिट है, पास्ट की हैबिट है कि मान लो काम पे कोई जा रहा है तो काम पे जा रहा है तो उससे पहले कुछ जॉगिंग के लिए जा रहा है, फिर रनिंग के लिए जा रहा है, या फिर कोई कसरत वगैरह कर रहा है, तो वो हो गई उससे पहले की एक एक्टिविटी। और ये मान लो पास्ट की सेंस में आ रही है कि मैं जब काम पे जाता था उससे पहले जॉगिंग करता था या फिर योगा करता था या फिर और कोई एक्सरसाइज करता था, तो वहाँ पे पास्ट की हैबिट को शो करा, पास्ट की हैबिट को शो करा, तो वहाँ पे अपन यूज टू को यूज करेंगे। अच्छा, अगला जो यूज है जो ज़्यादा कॉमन नहीं है बट अपन को पढ़ना है, जनरल पास्ट एक्सपीरियंसेस, ठीक है। अगर मान लो कोई आपके जो पास्ट के एक्सपीरियंस है और वो जनरल सेंस में, जैसे मान लो people use to dress more formally for event in the past, कि जो पास्ट में जो इवेंट हुआ करते थे उन इवेंट में जो लोग होते थे वो फॉर्मली ड्रेस पहनते थे, तो ये पास्ट का एक्सपीरियंस है जो अपन ने फील नहीं किया, जनरल एक्सपीरियंस है, ठीक है। तो वहाँ पे अपन यूज करेंगे यूज टू का। अगला है children use to play outside more often before the rise of video games. जैसे मान लो ये एक जनरल एक्सपीरियंस है, अभी एट प्रेजेंट इंडोर गेम्स खेलते हैं या फिर वीडियो गेम्स वगैरह खेलते हैं या मोबाइल वगैरह यूज करते हैं, लेकिन यहाँ पे एक सेंस है कि जब वीडियो गेम्स या मोबाइल नहीं थे तो लोग बाहर ज़्यादा या बच्चे बाहर ज़्यादा खेलते थे, तो ये पास्ट का जनरल एक्सपीरियंस है। तो children use to play outside more often before the rise of video games. तो कोई भी पास्ट का जो जनरल एक्सपीरियंस है, ध्यान रखना जनरल होना चाहिए, तो जनरल एक्सपीरियंस के लिए अपन यूज टू का प्रयोग करेंगे।
अगला है used, use of dare. Dare के लिए देखिए, डेयर, डेयर का मतलब होता है हिम्मत दिखाना, ठीक है। जैसे मान लो किसी भी चीज़ के लिए आपके अंदर क्रेज है, किसी भी चीज़ को काम करना, किसी भी काम को करने के लिए आपके अंदर हिम्मत है, तो वहाँ पे आप यूज करोगे dare. I dare you, I dare you to jump into the pool. आप किसी को मान लो क्रेज के बारे में बता रहे हो, तो वहाँ पे आप डेयर यूज करोगे, I dare you to jump into the pool, ठीक है। She dare to speak up during the meeting despite her nervousness, ठीक है। यानी कि यहाँ पे आप बता रहे हो कि उसकी जब भी मीटिंग हुआ करती थी तो नर्वस रहती थी, फिर भी वो बोलने की हिम्मत दिखाती थी। तो हिम्मत दिखाने की बात है, नर्वसनेस में भी बोलने की पावर रखना, तो वहाँ पे वो डेयर यूज करेंगे। चैलेंजिंग समवन, किसी को चैलेंज करना, do you dare to try that roller coaster, यहाँ पे आप चैलेंज करिए किसी को। He dared his friends to climb the tallest tree, ठीक है, यानी उसने अपने फ्रेंड को डेयर दिया, ठीक है ना, एक क्रेज हिम्मत वाला काम दिया, ठीक है। क्या काम दिया? पेड़ पे चढ़ने का। तो यहाँ पे ये डेयर को शो कर रहा है, अगर पेड़ पे चढ़ने की बात होगी तो थोड़ी डेयरिंग तो चाहिए चाहिए, देन वहाँ पे डेयर का यूज करेंगे। और लास्ट वाला है negative form of, negative form for lack of courage. अगर मान लो क्रेज नहीं है, देन वहाँ पे अपन यूज करेंगे डोंट, डोंट डेयर, ध्यान रखना नेगेटिव बनाने के लिए डोंट डेयर होगा, ठीक है। तो I don't dare to go out alone at night, यानी कि मेरी मतलब अकेले बाहर जाने की हिम्मत नहीं है। She didn't dare to tell him the truth, उसको सच बोलने की हिम्मत नहीं है, ठीक है। अगर मान लो कोई भी काम करने की आपकी हिम्मत नहीं है, यानी हिम्मत में नेगेटिविटी की बात हो, करेज में नेगेटिविटी की बात हो, तो वहाँ पे अभी अपन डेयर का यूज करते हैं, ठीक है ना। इनके डेयर के साथ में जो हेल्पिंग वर्ब होती है डू डज वगैरह जो भी है वो लग जाती है, डू डज या डिड वगैरह, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपका ये जो लेसन है आज वाला, आपने जो अभी पढ़ा है वो समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी चीज़ में डाउट या प्रॉब्लम है तो कमेंट कर सकते हैं, और मैं आपके ऐसे वीडियो बना करके अपलोड करता रहूँगा, इसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक वाले बटन को भी हिट कर दीजिए ताकि ये जो वीडियो है वो और लोगों तक पहुंच सके। Thank you.